हेलो मेरे प्यारे भाई और बहनों, तो कैसे हो आप सभी। मेरा नाम है आकांक्षा अत्रे और जैसे कि आप जानते ही हैं, हम अपने आप class 10 history का chapter 01 है उसको यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले भी इस चैप्टर की मैं दो सेक्शंस कवर कर चुका हूँ। आज हम इस चैप्टर का तीसरा सेक्शन यानी थर्ड सेक्शन पढ़ेंगे। उन सभी वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अगर आपको किसी भी टॉपिक पर अलग डाउट हो, क्योंकि मैंने हर एक वीडियो पर टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बनाई है, तो आप मेरे वीडियोस देख सकते हो <clears throat> या खुद से भी आप पढ़ सकते हो, नहीं समझ में आता तो देख लेना। तो चलिए मैं चलता हूँ बाहर खेलने के लिए, आपसे मिलूंगा बाद में। Bye bye. The age of revolutions 1830 and 1848, मतलब कि क्रांतियों का युग, जो कि आप इस, इस युग का मतलब कौन से, कौन से पीरियड से कौन से पीरियड तक, 1830 से 1848 तक। ये कौन सा पीरियड है? Age of revolution यानी क्रांतियों का युग। इसको डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक हल्का का आइडिया दे देता हूँ, इससे प्रीवियस वीडियो में हमने क्या डिस्कस किया था। <clears throat> इससे प्रीवियस वीडियो में हमने the revolution जो आपको टॉपिक यानी क्रांतिकारी, उसको डिस्कस किया था, जिसमें होता क्या है, 1815 के दौरान यहाँ पर सीक्रेट सोसाइटी जो होती है वो उभर कर आती है बहुत सारे <clears throat> यानी बहुत सारे हिस्सों में यूरोप के, जहाँ पर ये क्रांतिकारियों के जो विचार है उन सभी को फैलाते हैं। <clears throat> और जो वियना कांग्रेस थी उसके जो विचार थे लिबर्टी एंड फ्रीडम, उसको भी एक तरह से ये आज़ादी देते हैं, यानी इनको भी स्प्रेड करने में मदद करते हैं बहुत सारे वहाँ के लोगों पर। उसके बाद ये इन्होंने यहाँ पर एक व्यक्ति का आपको एग्जाम्पल भी दिया था जिसका नाम है गसिपी मजीनी, जो कि एक इटालियन रिवोल्यूशनरी थे यानी विद्रोही थे, क्रांतिकारी थे, जिनका जन्म जिनोया में 1807 में होता है। इस कैरेक्टर्स के चैप्टर के बारे में पूछ लिया जा सकता है एग्जाम में टेंथ के, तो इसलिए आप इसके गसीपी मजीनी के बारे में जो पैरा है ना इसको अच्छे से खुद से पढ़ लेंगे एक बार, नहीं समझ में आता है तो वीडियो देख लेना। जिसे 24 साल की उम्र में एक्सिल, यानी एक्सिल का क्या मतलब होता है, एक्सिल का मतलब बताया था मैंने आपको। एक्सिल का मतलब था वनवास, यानी कि देश से निकाल दिया था। किस जुर्म में? क्योंकि इसने लिगीरिया में विद्रोह उठा दिया था, यानी विद्रोह शुरू कर दिया था, रिवोल्यूशन। इस वजह से इसे 24 साल की उम्र में देश से निकाल दिया जाता है, यानी एक्सिल यानी वनवास भेज दिया जाता है। कब? 1831, यानी कि जो age of revolution जो आज हम टॉपिक पढ़ेंगे उसके एक साल बाद। वहाँ पर इसने सीक्रेट सोसाइटीज डेवलप की थी। कौन कौन सी दो सोसाइटीज थी? Young Europe in Bern and Young Italy in Marseilles, जिनके मेंबर्स के जो विचार थे वो इन शहरों के विचार में जो लोग रहते थे उनके समान थे। ये सभी चीज़ें थी और बाकी की डिटेल्स आपको पिछली वीडियो में मिली जाएगी। तो चलिए आज का अपना टॉपिक देखते हैं। As conservative regimes tried to consolidate their power, liberalism and nationalism came to be increasingly associated with the revolution in many regions of Europe, such as Italian and German states, the provinces of Ottoman Empire.
एज कंजर्वेटिव रीजन्स, इसका मतलब है जैसे कि रूढ़िवाद जो शासनकाल था, रूढ़िवाद का जो कि हमने मैंने पहले बताया था आपको, try to consolidate their power. Consolidate का क्या मतलब होता है, साथ में एनसीईआरटी बुक आप जरूर अपने पास रखिए और पेंसिल भी, जहाँ पर भी वर्ड्स आएंगे ना डिफिकल्ट उनको मार्क करते चलना, रिवीजन के समय आपके ये बेनिफिशियल होंगे। कंसोलिडेट का मतलब होता है मजबूत बनाना, यानी कि जो रूढ़िवादी शासनकाल था उसमें उस समय वे अपने जो पावर है उनको मजबूत, यानी अपनी शक्तियाँ को और मजबूत करना चाहते थे, बढ़ाना चाहते थे। Liberalism and nationalism came to be increasingly, जो लिबरलिज्म है एंड Nationalism है, राष्ट्रवाद है, came to be increasingly associated with revolution in many regions of Europe. उस, उसने क्या किया, उसने बहुत यूरोप के बहुत सारे रीजन में एक तरह से रिवोल्यूशन जो था, क्रांतिकारी विद्रोह जो था वो फैला हुआ था। And as the Italian and German states the provinces of Ottoman Empire, किन किन इलाकों में, इटालियन एंड जर्मन स्टेट्स में, इन सभी इलाकों में इटालियन एंड जर्मन स्टेट्स को मिलाकर कौन सा प्रोविंसेस बनता है, यानी कौन सा प्रांत बनता है, ओटोमन एम्पायर। ये आप जरूर याद रखेंगे। इटालियन एंड जर्मन स्टेट्स को मिलाकर एक प्रोविंस बनता है, यानी एक प्रांत बनता है, जिसका नाम यहाँ पर ओटोमन एम्पायर आपको बताया गया है। आयरलैंड एंड पोलैंड और आयरलैंड एंड पोलैंड के प्रोविंसेस भी इसमें इंक्लूडेड हैं। These revolutions were led by the liberal nationalist. जो रिवोल्यूशंस थे यानी ये विद्रोही युद्ध थे क्रांतिकारियों के, ये किसके द्वारा स्थापित किए गए थे, liberalism nationalist belonging to educated middle class elite. क्योंकि शुरुआत से ही अगर हमने अपने क्लास नाइन में फ्रेंच रिवोल्यूशन जो चैप्टर है उसको पढ़ा होगा, उसमें भी आपने देखा होगा बहुत सारे युद्ध की, सॉरी युद्ध नहीं विद्रोह, एक तरह से आइडिया किसके विचार में थे, यानी किसने सबसे पहले शुरू की थी वहाँ पर मिडिल क्लास जो लोग थे, क्योंकि इनके पास जो एक तरह से अधिकार थे वो बहुत कम थे। इसी वजह से these revolutions were led by liberal nationalists belonging to educated middle class elite. Elite का क्या मतलब होता है, सर्वोत्कृष्ट, यानी कि एक तरह से सर्वोत्तम, हिंदी में इसका अर्थ होता है सर्वोत्कृष्ट। लिख लेंगे आप कहीं साइड में, क्योंकि मिडिल क्लास के कुछ लोग ऐसे थे जो पढ़कर अपने विचारों को विकसित कर चुके थे, क्योंकि इस सोसाइटी में कुछ लोग अपने आप को एजुकेटेड बनाकर शिक्षित कर कर सर्वोत्कृष्ट बन चुके थे, यानी कि जो हमारे बाकी की सोसाइटी थी उनके बराबरी में हो चुके थे। तो उन्हीं लोगों ने, वही लोग राष्ट्रवादी की फीलिंग को इस विद्रोह तक लेकर गए। Among whom were professors, school teachers, clerks, members of commercial middle classes. अब यहाँ पर आपको बताया गया कि इस मिडिल क्लास में कौन-कौन से लोग ऐसे थे जिन्होंने रिवोल्यूशन में पार्ट किया। प्रोफेसर्स थे क्योंकि पढ़े लिखे लोग हैं, सर्वोत्कृष्ट लोग एक तरह से, स्कूल टीचर्स थे, क्लर्क्स थे, members of commercial middle classes, जो छोटे व्यापारी थे, मिडिल क्लास के मेंबर्स थे, वो भी इसमें इंक्लूडेड थे। The first upheaval took place in France in July 1813। इसका मतलब है जो प्रथम विद्रोह हुआ था फ्रांस में वो कब हुआ था, जुलाई 1830।
इन जुलाई 1830। इसको याद रखेंगे आप। अपहीवल मतलब प्रथम विद्रोह, first upheaval. The Bourbon kings who had been restored to power during the conservative reaction after 1815। आपको मैंने बताया था कि the Bourbon king who had been restored to power during the conservative reaction after 1815। Bourbon जो, बर्बन जो एक तरह से वंश था वो फ्रेंच रिवोल्यूशन के समय उसका अंत कर दिया गया था, नहीं नष्ट कर दिया था, लेकिन उसको वापस से बहाल कर दिया गया था, नहीं वापस से उसको बाद में जब रूढ़िवाद वहाँ पर समय आया उसको सत्ता दे दी गई थी, यानी इसे राज्य स्थापित कर दिया गया था 1815 में। 1815 कौन सा ईयर था? जब नेपोलियन का वहाँ पर पतन हुआ था, यानी इसके शासन का अंत हुआ था। साथ में थोड़ा थोड़ा ना लिंक करते चलना है क्योंकि हमें <clears throat> सब कुछ जोड़ जोड़ कर पढ़ना है, क्योंकि भूल जाएंगे हम, इसीलिए मैं आपको ये पिछले टॉपिक्स भी जोड़कर बताता रहता हूँ। <clears throat> Were now overthrown by liberal national revolutionaries. अब भी यही होता है। क्या होता है कि जो लिबरल रिवोल्यूशनरीज है यानी कि उदारवादी क्रांतिकारी हैं वो ओवरथ्रोन कर देते हैं, यानी इसको वापस से हटा देते हैं। Who installed a constitutional monarchy with Louis Philippe at its head. किसे जो बर्बन फैमिली की जो शासक काल थी यानी रूढ़िवादी परंपरा को वापस से लिबरल उदारवादी क्रांतिकारी हटा देते हैं। Who installed a constitutional monarchy, हटाने के बाद वे क्या करते हैं, वे कॉन्स्टिट्यूशनल यानी एक संवैधानिक राजतंत्र वहाँ पर फिर से स्थापित करते हैं with Louis Philippe at its head, जिसका हेड कौन है? स्थापित करने के बाद शुरुआत से ही हम देखते आ रहे हैं बार बार जो होता है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की वो हटती है या लागू होती है, कोई इसको हटाता है तो कोई लागू करता है, यही अल्टरनेटिंगली प्रोसेस वहाँ पर चला आ रहा है अभी तक। तो जो बर्बन डायनेस्टी जो कंजर्वेटिव यानी रूढ़िवादी था एक तरह से, वहाँ पर उसको हटाकर भी वापस से कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ले आते हैं। मोनार्ची मोनार्की मैंने बताया आपको, जिसे आप प्रोनाउंस करना चाहे कर ले। संवैधानिक राजतंत्र ले आते हैं जिसका हेड यहाँ पर कौन होता है, लुइस फिलिप। चलिए आगे देखते हैं। When France sneezes, Metternich once remarked, the rest of your catches cold. यहाँ पर ये बहुत अच्छा आपके एक लाइन आई है यहाँ पर, इसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। When France sneezes, जब फ्रांस छींकता है, मेटरनिच वंस रिमार्क्ड, मेटरनिच ने कहा था, ड्यूक मेटरनिच, इसका पूरा नाम है ड्यूक मेटरनिच। ड्यूक मेटरनिच ने एक बार कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो the rest of Europe catches cold, जो बाकी का पूरा यूरोप है उसको कोल्ड हो जाता है, यानी एक तरह से आप समझ गए होंगे। यहाँ पर एक कब बात हुई, यहाँ पर चांसलर ड्यूक, जो आपका ड्यूक मेटरनिच है, आपको याद है क्या मेटरनिच कौन है? मैं आपसे भी पूछ रहा हूँ कि मैंने बताया है ड्यूक मेटरनिच कौन है। ड्यूक मेटरनिच एक सम्मेलन में आए थे कांग्रेस के, जब हमने पढ़ा था कि एक सम्मेलन हुआ था ब्रिटेन रशियन प्रुशियन बर्पा, जो मैंने आपको बताया था ना, ब्रिटेन ब्रिटेन, रशिया, प्रूशिया, अरे क्या हो रहा है, one second, Britain, Russia, Prussia and Africa, ये कौन थे? बरपा। मैंने आपको बताया था नेपोलियन पर जब कहर बरपा था, यानी कि Britain, Russia, Prussia and Austria ने मिलकर नेपोलियन को हराया था। उसके बाद इन्होंने एक सम्मेलन बुलाया था, कांग्रेस मीटिंग बुलाई थी, जिसका चांसलर हेड कौन था? ड्यूक मेटरनिच। तो मेटरनिच ने कहा था कि जब फ्रांस छिकता है तो बाकी के पूरे यूरोप में कोल्ड हो जाता है, यानी उन सभी को कोल्ड हो जाता है। आप इसको जरूर अंडरलाइन करेंगे। The July Revolution sparked an uprising in Brussels which led to Belgium breaking away from the United Kingdom of Netherlands. The July Revolution, तो जुलाई में विद्रोह हुआ था, sparked an uprising in Brussels which led, उसने एक चिंगारी एक तरह से ब्राजील में भड़का दी थी, which led to Belgium breaking away from the United Kingdom of Netherlands, जिसने बेल्जियम में ब्रेकिंग यानी एक तरह से तोड़फोड़ मचा दी थी, away from the United Kingdom of Netherlands, और कुछ नीदरलैंड्स के यूनाइटेड किंगडम से दूर। तो एक पैरा हो रह गया हमारा, चलिए तो जल्दी से इसको भी देख लेते हैं। An event that mobilized nationalist feeling among the educated elite across Europe was the Greek War of Independence. अब मोबिलाइज्ड का क्या मतलब होता है? An event that mobilized, mobilized का एक तरह से मतलब होता है संचार करना। An event that mobilized nationalist feeling among the educated elite across Europe was the Greek War of Independence. यानी एक तरह से जो नेशनलिस्ट की फीलिंग थी, राष्ट्रवादी भावना थी पूरे वहाँ पर अमंग द एजुकेटेड एलाइट, यानी कि एलाइट कौन थे? सर्वोत्कृष्ट लोग थे, यानी कि एक तरह से मिडिल क्लास लोगों के बीच में जो राष्ट्रवाद की भावना थी उसका पूरा संचार हुआ था। किस इवेंट की वजह से? ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, यानी यूनान का स्वतंत्रता युद्ध की वजह से वहाँ पर एक तरह से जो मिडिल क्लास के लोग थे, एलाइट लोग थे, उस उन सभी में नेशनलिस्ट फीलिंग यानी राष्ट्रवादी भावना का संचार होने लगा, जिसका कारण था Greek war of independence. Greece had been part of Ottoman Empire since the fifteenth century. जो ग्रीस था वो ऑटोमन एम्पायर का पार्ट रहा है, यानी हिस्सा रहा है कब से? फिफ्टींथ सेंचुरी से, यानी पंद्रहवीं ही शताब्दी से। The growth of revolutionary nationalism in Europe sparked off a struggle for independence amongst the Greek which began in 1821. The growth of revolutionary nationalism यानी कि क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की जो ग्रोथ थी, उत्पत्ति थी यूरोप में, sparked off a struggle for the independence, वह एक तरह से चिंगारी बनकर उभरी इसके रूप में वहाँ के उन लोगों की आज़ादी के लिए अमंगेस्ट द ग्रीक्स, किन लोगों के बीच में? ग्रीक्स के बीच में, जो कब शुरू हुआ था? 1821 को। 1821। Nationalists in Greece got support from the Greeks living in exile and also from many West Europeans who had sympathy for ancient Greek culture. अब देखिए अब क्या होता है, जो ग्रीक लोग रह रहे थे एक तरह से हिस्सा थे एक्सिल के, वही हाई मिडिल क्लास सोसाइटी के जो हिस्सा थे। And also from many West Europeans, और कुछ पश्चिम यूरोपियंस लोग भी थे। हु हैड सिंपैथी, सिंपैथी मतलब, सिंपैथी मतलब, सिंपैथी मतलब पूछिए ना खुद से, संवेदना, जिनकी संवेदना किसके लिए थी? फॉर एंशिएंट ग्रीक कल्चर। वो सभी किसके सपोर्ट में थे? ग्रीस के, यानी राष्ट्रवाद के सपोर्ट में थे। Poets and artists, artists lauded Greece as the cradle of European civilization and mobilized public opinion to support its struggle against Muslim Empire. अब जो पोएट्स थे, कवि थे, आर्टिस्ट थे, lauded Greece as the cradle of European civilization, उन्होंने एक तरह से क्रेडल का क्या मतलब होता है, यूरोपियन सिविलाइजेशन का एक तरह से ग्रीस को एक तरह से क्रेडल कहा, यानी कि एक तरह से पालना कहा। हाँ, वही पालना जिसमें कभी आप झूलते थे <laughs> जब आप छोटे थे, शैतानियाँ नहीं करते थे, जिसमें आप झूलते थे, वही पालना। तो पोएट्स और जो आर्टिस्ट थे ना, उन्होंने ग्रीस को एक तरह से ऐसे व्यक्त किया जैसे यूरोपियन सिविलाइजेशन को उन्होंने एक तरह से पालना कहा है। एंड मोबिलाइज्ड पब्लिक ओपिनियन, और जिसमें पब्लिक ओपिनियन यानी जनसमूह की भावना का संचार होता है, यानी वक्तव्य अपना रखते हैं to support its struggle against Muslim empire. किसके लिए? उनका जो स्ट्रगल था मुस्लिम एम्पायर के लिए, उसके लिए। The English poet Lord Byron, जहाँ पर भी नाम आता है ना वहाँ तो आप जरूर अंडरलाइन कर ले। The English poet Lord Byron organise funds and later went to fight in the war. जो लॉर्ड इंग्लिश पोएट था, यानी इंग्लिश एक तरह से कवि थे, कौन थे? लॉर्ड बायरन। उन्होंने एक तरह से फंड्स ऑर्गेनाइज किए and later went to fight in the war, और वो बाद में युद्ध में चले गए, क्योंकि युद्ध में जरूरी सामानों की भी आवश्यकता होती है जिसके लिए धन भी चाहिए, इसलिए उन्होंने फंड्स क्रिएट किए थे। Where he died of fever in 1824, जहाँ पर इनकी मृत्यु हो गई कब? फीवर की वजह से, यानी बुखार की वजह से 1824 में। तो आप इसको जरूर याद रखेंगे, 1824 को लॉर्ड बायरन का डेथ होता है। किस कारण? फीवर के कारण। Finally, the Treaty of Constantinople of 1832 recognized Greece as an independent nation. और finally, the Treaty of Constantinople, जो इसकी एक संधि थी कॉन्स्टेंटिनोपल की 1832 की, उसने रिकॉग्नाइज किया एक तरह से ग्रीस को, कहा कि एज एन इंडिपेंडेंट नेशन। 1830 को ग्रीस को एक तरह से इंडिपेंडेंट नेशन कह दिया गया, यानी कि आप ऐसे समझ सकते हैं 1832 को जो ग्रीस है वो एक तरह से इंडिपेंडेंट नेशन राष्ट्र बन चुका था। द age of revolution का आज ये इस टॉपिक में इतना ही डिस्कस कर रहा हूँ। इससे जो थर्ड अगला नेक्स्ट पार्ट होगा 3.1 the romantic imagination and national national feeling, जिसके टॉपिक क्या आते हैं आपके मन में लड्डू फूटने लगते हैं, उस टॉपिक को मैं आपके इससे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूँगा, क्योंकि एक अच्छा खासा लंबा टॉपिक है और वीडियो की लेंथ काफ़ी बड़ी हो जाएगी, इसलिए इसको हम नेक्स्ट पार्ट में ही डिस्कस करेंगे।
तो चलिए आप इसको बस खुद से एक बार रिवाइज कर लीजिए, बाकी की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक पूछ सकते हो। तब तक के लिए इसकी रिवाइज करते रहिए। All the very best.